StudyIQ के Audio Manthan कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। इस कार्यक्रम में यूपीएससी और राज्य सिविल सेवा परीक्षा के मेंस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए टॉपिक को कवर किया जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि ये कार्यक्रम आपके मेंस एग्जाम के लिए बेहद कारगर साबित होगा। वर्ष 2022 में भारत ने अपनी आज़ादी के 75 वर्ष पूरे कर लिए हैं। इसके साथ ही भारत विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय समूहों और संस्थाओं की अध्यक्षता भी कर रहा है। इस बदलते वैश्विक भूराजनीतिक दौर में अफ्रीका की भूमिका भारत के लिए बढ़ती जा रही है। ऐसे में भारत के अफ्रीकी मित्र देशों के साथ संबंधों को और मजबूत करने की जरूरत है। ग्लोबल साउथ का कॉन्सेप्ट आने से वर्तमान दौर में यह और भी जरूरी हो गया है। अगर भारत को विश्वगुरु बनना है तो उसमें अफ्रीका की भूमिका अहम हो सकती है। इसीलिए आज के इस कार्यक्रम में हम भारत और अफ्रीका के संबंधों के बारे में विस्तार से बात करेंगे। मगर सबसे पहले समझ लेंगे कि अफ्रीका महाद्वीप भारत के लिए क्यों जरूरी है। तो भारत और अफ्रीका के बीच सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक और सांस्कृतिक संबंध सदियों पुराने हैं, ये तो हम जानते ही हैं। और यही नहीं, आजादी से पहले भी काम करने के लिए बड़ी संख्या में भारतीय मजदूर इस महाद्वीप के कई देशों में जा चुके हैं। हमारा स्वतंत्रता आंदोलन उपनिवेशवाद से आजादी की इच्छा रखने वाले अफ्रीकी राष्ट्रवादियों के लिए एक प्रेरणा बन गया है और अफ्रीकी जनता ने भारत से प्रेरणा लेते हुए अहिंसक आंदोलन की राह पर चलकर साम्राज्यवाद को नेस्तानाबूद कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ व्यापार के लिहाज से भी अफ्रीका भारत के लिए अहम है। पिछले कुछ वर्षों में भारत और अफ्रीका के बीच व्यापार तेजी से बढ़ा है। अफ्रीका के साथ भारत का द्विपक्षीय व्यापार 2021-22 में 89.5 बिलियन डॉलर पर पहुंच गया है, जबकि इससे पहले ये 56 बिलियन डॉलर ही था। तो भारत और अफ्रीका को पेट्रोलियम उत्पाद, मेडिकल व फार्मास्यूटिकल उत्पाद, वाहन, अनाज और स्टील आदि निर्यात करता है, जबकि अफ्रीका के दो देश जैसे दक्षिण अफ्रीका और घाना भारत को सोना निर्यात करने वाले शीर्ष दो देशों में से एक है। अगर देखें तो दुनिया की कृषि योग्य भूमि का एक बड़ा प्रतिशत होने के बाद भी अफ्रीका वैश्विक कृषि उत्पादन में बहुत कम हिस्सेदारी रखता है। अतः भारत और अफ्रीकी संघ के बीच द्विपक्षीय संबंध कृषि क्षेत्र में सुधार लाने में फायदेमंद हो सकते हैं। भारत और अफ्रीका हिंद महासागरीय क्षेत्र को भी समुद्री और पर्यावरण दोनों दृष्टि से सुरक्षित रखने में संयुक्त हितधारक है और इसी सिलसिले में इंडिया अफ्रीका डिफेंस डायलॉग 2022 को गांधीनगर में डेफ एक्सपो के साथ सफलतापूर्वक आयोजित किया गया था। हिंद महासागर में भारत की सुरक्षा के लिहाज से अफ्रीका की भूमिका बहुत अहम है, क्योंकि चीन अपने जहाजों को इस क्षेत्र में भारत पर नजर रखने के लिए भेजता रहता है और इसे काउंटर करने के लिहाज से अफ्रीका भारत के लिए बहुत ही अहम है। और साथ ही डेफ एक्सपो में रक्षा मंत्री ने स्पष्ट रूप से कहा भी था कि अफ्रीका हमारी प्राथमिकताओं में सबसे ऊपर होगा। इसके अलावा आतंकवाद और उग्रवाद से निपटने में अपनी क्षमताओं को मजबूत करने में सहयोग, संयुक्त राष्ट्रीय शांति मिशनों का समर्थन और खुले व मुक्त महासागरों से संबंधित मुद्दों पर अफ्रीका भारत के लिए अहम भूमिका निभा सकता है। संयुक्त राष्ट्र सुधार कार्यक्रमों और सुरक्षा परिषद में अफ्रीका भारत का स्थायी सदस्यता का समर्थन भी कर सकता है। तो चलिए इसके बाद अब हम नजर डालते हैं G20 और अफ्रीका के आपसी संबंधों पर। अफ्रीका महाद्वीप में दुनिया के चौवन देश शामिल हैं, जो एक बहुत बड़ी आबादी और क्षेत्रफल को शामिल करते हैं। बावजूद इसके कि अभी तक अफ्रीका के देशों को G20 की स्थायी सदस्यता प्रदान की ही नहीं गई है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भी अफ्रीका का स्थायी प्रतिनिधित्व नहीं है। इसी को ध्यान में रखकर भारत को अपनी G20 अध्यक्षता के दौरान अपने लक्ष्य इस तरह निर्धारित करने चाहिए कि अफ्रीका उसकी प्राथमिकता में हो। भारत ने 1 दिसंबर 2022 को G20 की अध्यक्षता संभाली है। अपनी अध्यक्षता के दौरान भारत को ये सुनिश्चित करना होगा कि अफ्रीकी यूनियन G20 का स्थायी सदस्य बन जाए और इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अफ्रीका के लिए स्थायी प्रतिनिधित्व का समर्थन भारत को ही करना चाहिए। साथ ही भारत को अपनी G20 की अध्यक्षता के दौरान अफ्रीका के विकास के लिए एजेंडा 2063 के अनुसार अफ्रीका में विकास गतिविधियों में अपनी हिस्सेदारी भी सुनिश्चित करनी चाहिए। दरअसल एजेंडा 2063 अफ्रीका को भविष्य के वैश्विक पावर हाउस में बदलने के लिए अफ्रीका का फ्रेमवर्क और मास्टर प्लान है। बहरहाल संबंधों में और तरक्की के लिए चौथा भारत अफ्रीका शिखर सम्मेलन का आयोजन 2024 की शुरुआत में किया जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि 2015 में आयोजित तीसरे शिखर सम्मेलन के बाद इसमें बहुत देर हो जाए। तो चलिए अब हम समझते हैं कि भारत और अफ्रीका के संबंधों के बीच मौजूद चुनौतियां क्या हैं, इसे भी समझ लेते हैं। तो वर्तमान में भारत और अफ्रीका के संबंधों में प्रमुख चुनौती चीन की विस्तारवादी नीति से मिल रही है। चीन अफ्रीकी देशों को सस्ते ऋण प्रदान कर उन्हें अपने ऋण जाल में फंसा रहा है। दरअसल चीन अफ्रीकी देशों में अपने सैन्य अड्डे बना रहा है और उनका इस्तेमाल वह भारत के विरोध में भी कर सकता है। चीन ने जिबूती में अपना मिलिट्री बेस भी बना रखा है। दूसरी चुनौती आंतरिक है।
वर्तमान में विभिन्न अफ्रीकी देशों में गृह युद्ध की समस्या भी बनी हुई है, जो अफ्रीका और भारत के संबंधों में रुकावट डाल रही है। इसके अलावा अफ्रीका में भारतीय सैनिक शांति मिशनों में भाग लेते हैं, अतः उनके विरुद्ध हिंसक गतिविधियां भी देखी जाती हैं, जो अफ्रीका और भारत के संबंधों में तनाव उत्पन्न करती है। वहीं अरब सागर में हॉर्न ऑफ अफ्रीका के आसपास भारतीय जहाजों को लूट लिया जाता है, जो संबंधों को सुधारने की बजाय और बिगाड़ देती है। तो भारतीय मूल के लोगों के साथ होने वाला नस्लीय भेदभाव भी तो दोनों क्षेत्रों के बीच तनाव उत्पन्न करता है ना। अब ऐसे में सवाल ये है कि संबंधों में सुधार कैसे हो, चलिए आइए समझते हैं। तो इसके लिए भारत को अमेरिका के साथ मिलकर अफ्रीका के विभिन्न मुद्दों पर काम करना होगा, ताकि अफ्रीका में विकास की हवा बह सके। भारत को अपने विश्वविद्यालयों में अफ्रीकी लोगों के विरुद्ध होने वाली हिंसा को रोकना होगा, ताकि दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत किया जा सके। भारत अफ्रीकी संघ आयोग को मुक्त व्यापार के लिए अपेक्षित ढांचा तैयार करने में भी मदद कर सकता है, जैसे सामान्य बाहरी शुल्क, प्रतिस्पर्धा नीति, बौद्धिक संपदा अधिकार आदि। तो आपको यहाँ बता दें कि भारत ने कोविड 19 महामारी के दौरान अफ्रीका को वैक्सीन व अन्य उपकरण पहुंचाने में काफी मदद की थी और भारत स्वास्थ्य के क्षेत्र में अफ्रीका की और मदद कर सकता है। साथ ही भारत को ध्यान देना होगा कि जो दवाएं और अन्य उत्पाद अफ्रीका को भेजी जा रही हैं, वे अच्छी गुणवत्ता की हों, क्योंकि किसी भी प्रकार की कोई शिकायत भारत की छवि को नुकसान पहुंचा सकती है ना। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारत और अफ्रीका के संबंध वर्तमान में सही राह पर है, लेकिन समस्याओं को भी अनदेखा नहीं किया जा सकता है। समय रहते समस्याओं को द्विपक्षीय आधार पर निपटाना होगा, क्योंकि समस्याओं के साथ आगे बढ़ना बैसाखी के सहारे आगे बढ़ने जैसा होता है और इसीलिए शांतिपूर्ण तरीके से दोनों क्षेत्रों के विकास पर ध्यान देना होगा। और अब भारत के पास मौका भी है और ताकत भी, तो इसीलिए इन दोनों अहम हथियारों का सही दिशा में इस्तेमाल करना होगा, तभी भारत विश्व पटल पर अपनी अहम भूमिका निभा सकता है और विकासशील और अविकसित देशों की आवाज बन सकता है। तो आइए अब इस सेशन पर आधारित सवाल नोट कर लेते हैं। बदलते वैश्विक भू राजनीतिक दौर में भारत के लिए अफ्रीका की भूमिका बढ़ती जा रही है, समझाइए। तो फिलहाल के लिए इस Audio Manthan में इतना ही। जल्द मिलेंगे एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।